Hello guys and welcome back to our YouTube channel. कल के वीडियो पे आप लोगों ने बहुत अच्छा सपोर्ट दिखाया, कमेंट्स भी आपने बहुत अच्छे किए और लाइक्स भी आपने किए। तो मैं चाहता हूँ कि इसी तरह का रिस्पांस इस सीरीज़ पे बना रहे, क्योंकि बहुत लोगों की डिमांड है कि ये सीरीज़ कंटिन्यू रहनी चाहिए। मैं खुद इसको कंटिन्यू रखने वाला हूँ, बहुत अच्छी लर्निंग आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार चार प्राइस एक्शन के कंफर्मेशन के साथ हम लोग किस तरह से ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। आपने जनरली सुना होगा कि कोई एक मूविंग एवरेज का कंफर्मेशन ले लेगा, कोई एक प्राइस एक्शन का कंफर्मेशन ले लेगा, लेकिन हम लोग चार प्राइस एक्शन के बेसिस पे, यानी कि प्राइस एक्शन को अगर आप मास्टर करते हो, इतनी चीज़ें एडवांस्ड एनालिसिस आप लोगों को बस हॉरिजॉन्टल या फिर कोई दो ट्रेंड लाइन इस तरह से नहीं होता, बहुत सारी चीज़ें को कंबाइन करके एक कंफर्मेशन मिलता है हमको एक जगह पे ट्रेड लेने के लिए, ठीक है। और किस तरह से क्या साइकोलॉजी से मैंने ट्रेड लिया था वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, और आप कहाँ पे बेस्ट ट्रेड ले सकते थे जो मेरे से मिस हो गया था वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ है सब कुछ हम लोग डिटेल में देखेंगे, और क्यों मैंने एग्जिट किया, क्यों मैंने और बड़े इस तरह के मोमेंटम का एक्सपेक्टेशन क्यों नहीं किया, वो भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो मार्केट किस तरह से वर्क करता है ये आपको प्रॉपरली सिंपल लैंग्वेज में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो ट्रायंगल है ये मैंने TELEGRAM चैनल पे ऑलरेडी सुबह ही अपडेट कर दिया था, ठीक है। तो इसका रिटेलर्स किस तरह से लेंगे, अगर ये मैंने उनको दिया भी है ये ट्रायंगल कि इस तरह से ट्रायंगल फॉर्मेशन हो रहा है, तो किसी भी रिटेलर का माइंडसेट क्या रहता है, अच्छा ये बहुत अच्छा ट्रायंगल है, उन्होंने बनाया भी होगा, लेकिन वो लोग क्या एक्सपेक्टेशन करेंगे, इसके ऊपर निकलेगा तो बाय करेंगे, इसके नीचे निकलेगा तो हम लोग सेल करेंगे, ठीक है। ये सबसे पहली मिस्टेक होती है। ये बीच के आप फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड बोल रहा हूँ, टू हंड्रेड, वन हंड्रेड पॉइंट्स क्यों छोड़ते हो, ये मुझे बोलिए। आप लोग जब तक इस टाइप का एक्सपेक्टेशन रखते हो मार्केट में, जब तक बीच के लोग पैसा कमा के निकल जाते हैं, और फिर आप लोगों को नेक्स्ट डे पे क्या होता है, अब कल होने के चांसेस है, अगर मार्केट यहीं पे आज टाइम पास कर लिया तो कल ये थोड़ा सा गैप अप खुल के सीधे निकलेगा और ये आपको टाइम भी नहीं देगा बाइंग करने का, ठीक है। तो इस तरह से होता है, क्योंकि आज सभी को दिख रहा है, सभी ने स्पॉट कर लिया है कि ब्रेकआउट आ रहा है, ब्रेकआउट आ रहा है, और इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आने के बाद भी बहुत लोगों ने एक्सपेक्टेशन किया होगा कि इस तरह से जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको एक सिंपल चीज़ बताता हूँ। यहाँ से मार्केट सेल ऑफ आया था और यहाँ से मार्केट ऊपर चला गया था, ठीक है। तो यहाँ पे तो फर्स्ट टाइम सेल ऑफ आया था, फर्स्ट टाइम बाय बाइंग आया था, तो हमको पता नहीं कि यहाँ पे किस तरह से बाय करना है, ठीक है। तो सिर्फ अगर ट्रायंगल हम लोग यूज़ करते हैं तो उसकी बात मैं कर रहा हूँ। सेकेंड टाइम यहाँ से सेल ऑफ आ गया, सेकेंड टाइम फिर से यहाँ से बाइंग आ गई। तो अब दो पॉइंट अगर हमारे पास है, यहाँ के भी दो पॉइंट हमारे पास है, तो एक ट्रेंड लाइन तो बनेगी जो मैंने बनाया यहाँ पे, ठीक है। अब ट्रेंड लाइन बन गई, अब हमको पता है कि इस जोन में आने के बाद मार्केट नीचे आ रहा है, इस जोन में आने के बाद मार्केट ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हुआ, इस जोन में आने के बाद मार्केट में सेल ऑफ आया, इस जोन में आने के बाद मार्केट में बाइंग आया। तो ये हम लोग कल से देख रहे हैं, ये ट्रायंगल मैंने आपको TELEGRAM पे ऑलरेडी अपडेट कर दिया है, ठीक है। तो ये भले ही आपसे कल के लिए मिस हो गया होगा, लेकिन क्या आज आप यहाँ पे बाइंग नहीं कर सकते थे क्या? बिल्कुल कर सकते थे। अब मैं आपको चार Confirmation बताता हूँ।
किस तरह से आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते थे, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो जो हमारा जोन है, यहाँ से बाइंग आया, दूसरी बार ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेगा, तीसरी बार भी यहाँ से बाइंग आएगा। ये सिंपल लॉजिक है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं, कोई 10 ई एम ए लगाने की ज़रूरत नहीं, कोई 10 आर एस आई या ई डी एक्स जो भी होता है इंडिकेटर कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। प्राइस एक्शन इसको बोलते हैं, ठीक है। ये हो गया एक कंफर्मेशन। फर्स्ट कंफर्मेशन कौन सा है? ये वाली जो नीचे की ट्रेंड लाइन है वो हमारा फर्स्ट कंफर्मेशन है, ठीक है। सेकंड कंफर्मेशन कौन सा है? ये जो स्लोपिंग ट्रेंड लाइन दिख रही है आपको, यहाँ से सपोर्ट आया, यहाँ से क्विक मोमेंटम आया। बाइंग का आप मोमेंटम देखिए, सेलिंग के साइड कैसे आ रहा था, धीरे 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 धीरे, और बाइंग के साइड देखिए क्विक मोमेंटम। तो थर्ड टाइम यहाँ से फिर से क्विक मोमेंटम आएगा, ठीक है। किस बेसिस पे बोल रहा हूँ, ये एक सपोर्ट, ये एक सपोर्ट, थर्ड, ये जो थर्ड हमारा जो सपोर्ट है इस ट्रेंड लाइन का, वो कहाँ पे आ रहा है एग्जैक्टली जो हमारी ये ट्रेंड लाइन और ये ट्रेंड लाइन कोइंसाइड कर रहे हैं। तो ये जो पॉइंट है, इंटरसेक्शन का पॉइंट देख सकते हो आप, एग्जैक्टली ये जो इस ट्रेंड लाइन है और ये वाले ट्रेंड लाइन दोनों का भी सपोर्ट एक ही पॉइंट पे आ रहा है, ठीक है। ये हो गए हमारे दो कंफर्मेशन। अब तीसरा कंफर्मेशन क्या है, सिंपली इस लो से इस हाई तक फिबोनाची लगा लेंगे तो हमारी कौन सी लेवल आएगी जो सबसे बहुत बार हम लोग डिस्कस करते हैं, यहाँ से लगाओगे तो क्या आ रहा है एग्जैक्टली वो जो हमारी 61% की लेवल है वो भी इसी पॉइंट पे कोइंसाइड कर रही है, ठीक है, इधर उधर भी नहीं, कोइंसाइड कर रही है, आप क्लियरली देख सकते हो। तो जो हमारे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, यानी कि ये ट्रेंड लाइन, ये ट्रेंड लाइन प्लस लेवल का जो सेंटर पॉइंट है, ये देख सकते हो आप क्लियरली, कुछ भी हमने फोर्सफुली नहीं बनाया हुआ है, कुछ भी इंडिकेटर ज़बरदस्ती हम लोग ट्रेड इनिशिएट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और रीज़न है, लॉजिक है हमारे पास, ठीक है। ये हो गया बेसिक हमारा एनालिसिस, ठीक है। तो तीन कंफर्मेशन आपने देख लिया अभी तक। अब मैं आपको और भी कंफर्मेशन बताता हूँ। एक ट्रैप ट्रेडिंग का भी मैं आपको इंसाइट दे दूंगा, जितने मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता ही है बहुत अच्छे से, क्योंकि हम लोग बहुत डिटेल में ट्रैप ट्रेडिंग के सेटअप्स, स्ट्रैटेजीज सब कुछ डिस्कस करते हैं हमारे जो लाइव क्लासेस होती है उसमें, ठीक है। फिर भी आप लोगों को मैं एक इंसाइट दे देता हूँ। रिटेलर्स कहाँ पे सेल करेंगे, उन्होंने देखा ये सेलिंग का मोमेंटम चल रहा है, लोअर लो बन रहा है, सिंपली वो लोग इस स्विंग के नीचे सेल करेंगे, ठीक है। ये सपोर्ट था, ये ब्रेक हो गया, यहाँ पे रिटेलर्स ने सेल कर लिया, ये हो गए वो लोग ट्रैप, और उनके ट्रैप की वजह से इतना बड़ा मोमेंटम आ गया, ठीक है। और कैंडल स्टिक अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सिंपली पिन बार कैंडल बन चुकी, ये रिजेक्शन आपको पता बता रहा है कि यहाँ से रिजेक्शन आ रहा है, बाइंग का प्रेशर आ रहा है। ये फर्स्ट कैंडल में रिजेक्शन, दूसरी कैंडल तो पिन बार ही बन चुके हैं, तीसरी ग्रीन कैंडल इसके हाई पे आप इमीडिएटली ले सकते थे, छोटा सा आपका स्टॉप लॉस रह सकता था। अगर आप स्पॉट में फ्यूचर्स में ट्रेड कर रहे हो तो थर्टी फोर्टी रुपीज़ मैक्सिमम का आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस, और उसके अगेंस्ट में रिस्क रिवॉर्ड आपके सामने, ठीक है। मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा कि आप यहाँ तक ले सकते थे। अब मैंने कहाँ पे एंटर किया, ये वाला सुबह का ट्रेड तो मेरे मेरे से मिस हो गया क्योंकि मैं यहाँ पे लेट आया था, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मुझे हाँ और एक चीज़, कब ब्रेकआउट काम करता है और कब ब्रेकआउट फेल होगा, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आज यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट किया और ऊपर जाके ब्रेकआउट फेल हो गया। जनरली मैं क्या करता हूँ, इस ब्रेकआउट फेलियर पे मैं लेता हूँ, यहाँ पे मैं ट्रेड ले लेता था और ये इतना ही कैप्चर करता था। अगर कोई दूसरा दिन होता तब, ठीक है। लेकिन आज मुझे क्लियरली पता था कि ये आज ब्रेकआउट फेलियर, यानी कि इसको जाना तो है ऊपर ही, लेकिन ये किसको निकाल रहा है, वीक हैंड्स को निकाल रहा है, ठीक है। ये यहाँ पे क्या है, ब्रेकआउट पे जो लोग एंटर करते हैं वो लोग तो ट्रैप होने ही वाले हैं, ऊपर से भी नीचे से भी। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये ब्रेकआउट आ गया, ये पिन जो कैंडल है इसमें रिवर्सल आ गया, मतलब ये पिन बार में कन्वर्ट हो गई। और ये क्या किया इसने, वीक हैंड्स को निकाला और सेलर्स को इसने ट्रिगर किया। सेलर्स को इसने ट्रिगर किया, ये मुझे कैसे पता चला? सिंपली रिटेलर्स क्या देखते हैं, किसी भी रेजिस्टेंस के आसपास वो लोग देखते हैं एम पैटर्न, सही है। उन्होंने देखा एम पैटर्न और एम पैटर्न की नेकलाइन ब्रेक हो चुकी है, ठीक है। अब अगर ये सेल ऑफ सच में आने वाला है, ठीक है, ये सेल ऑफ वीक हैंड्स को निकालने के लिए था, ये मुझे कैसे पता चला? सिंपल सी बात है, यहाँ पे कौन ट्रैप है, बायर्स ट्रैप है। और अगर बायर्स ट्रैप हो चुके हैं सच में वॉल्यूम के साथ, तो इसमें क्या होगा, कंटिन्यू सेल ऑफ आना चाहिए था, ठीक है। कंटिन्यू नहीं भी आ रहा है तो ये यहाँ तक आके फिर यहीं से रिवर्स हो जाना चाहिए था, लेकिन इसने क्या किया, फिर से इस नेकलाइन के ऊपर ट्रेड करने लग गया और ये कंटिन्यू बायर्स को बिल्कुल भी कॉस्ट टू कॉस्ट निकलने का चांस ये नहीं देगा अगर ये सच में बायर्स को ट्रैप करना चाहता है तो। ये होती है साइकोलॉजी, ठीक है। तो इसके नेकलाइन के ऊपर जैसे ही आया 1031 के कैंडल में मैंने यहाँ पे बाइंग किया और 1040 के कैंडल में मैं यहाँ पे एग्जिट हो गया। अब एग्जैक्टली यहाँ पे मैं क्यों एग्जिट हो गया ये मैं आपको बोलता हूँ, ठीक है। सिंपल सी बात है कि ये माइनर जो यहाँ पे एक चैनल पैटर्न था, इसका ब्रेकआउट आ गया, वो भी ब्रेकआउट इजीली नहीं आया, ठीक है। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि ब्रेकआउट्स को क्यों मत ट्रेड करो, क्योंकि आपको तो लगेगा कहाँ पे एंटर करना है, उसके लिए बहुत एक्सपीरियंस आपको चाहिए ट्रैप ट्रेडिंग का, ठीक है। तो यहाँ पे बायर्स ट्रैप हो चुके हैं और नीचे आके फिर से ऊपर तो जा रहा है। अब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट अगर इसने सस्टेन किया है तो आज ही के दिन ये जो मेजर ट्रेंड लाइन है इसका ब्रेकआउट क्यों देगा, आप मुझे बताइए। सिंपल सी बात है, क्योंकि यहाँ पे आप सभी देख चुके हैं कि यहाँ पे ऊपर की साइड में ब्रेकआउट आ रहा है। ये देखिए हमारा वीडियो चालू है और वीडियो चालू रहते हुए ही यहाँ पे सेल ऑफ आना चालू हो गया, ठीक है। छोटे टाइम फ्रेम में बताता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे इसने जो मोमेंटम था, जो एक्सपेक्टेशन थी, सिंपली यहाँ से यहाँ तक की थी, इस ट्रेंड लाइन तक की, ठीक है। बिल्कुल भी इसके आगे का अज्यूम नहीं करना है हमको, इसीलिए मैंने क्या किया, स्पॉट के हिसाब से होते वो 70 पॉइंट्स तो उतना कैप्चर कर लिया और बहुत हो गया, ठीक है। स्पॉट के हिसाब से 1031 की जो कैंडल थी उस पर मेरी एंट्री थी यहाँ पे और 1040 पे मैंने एग्जिट कर दिया। अब एग्जिट करने के बाद आप देख सकते हो कंटिन्यू मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो गया। अब अगर यहाँ से निकलता भी है तो भी ज़्यादा बड़ा मोमेंटम मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि भले ही आ जाता है लेकिन इतनी देर जो इसने हॉल्ट किया है कंटिन्यू ये एंट्री के पास भी आ सकता था और आ मतलब आता ही था, ठीक है। तो इसीलिए हमको अगर रिस्क रिवॉर्ड प्रॉपरली मिल रहा है तो हमको यहाँ पे एग्जिट कर देना चाहिए, क्योंकि हमका हमारा जो फोकस होता है वो होता है कंसिस्टेंसी पे। तो कंसिस्टेंसी से अगर आपको ट्रेड करना है तो आपको अज्यूम नहीं करना है, अजम्पशन छोड़ दीजिए कि आज यहाँ से भले ही थोड़ा नीचे आके बहुत बड़ा ब्रेकआउट दे देगा, दे देगा तो दे देगा, लेकिन हमने जल्दी एंटर कर लिया था सही टाइम पे, यहाँ तक का हमने कैप्चर कर लिया। और एग्जिट का जो पॉइंट है प्रॉपर एग्जिट का पॉइंट है, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन एक रेजिस्टेंट ट्रेंड लाइन है, ठीक है। आप देख सकते हो अगर मैं इसको फाइव मिनट में आपको बताता हूँ क्लियरली जो मूव है, ठीक है, मैं आपको यही बताना चाहता था कि यहाँ से सेल ऑफ आ गया, यहाँ से बाइंग आ गया, यहाँ से सेल ऑफ आ गया, यहाँ से बाइंग आ गया, फिर से यहाँ पे बाइंग आ गया और यहाँ पे फिर से सेल ऑफ आने की चांसेस भी उतनी ही है जितनी कि ये ब्रेकआउट देने की है, ठीक है, क्योंकि मार्केट में एवरीथिंग इज़ रैंडम, ठीक है, हम लोग बस एनालिसिस कर सकते हैं और छोटा छोटा आई मीन रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से हम लोग मूव कैप्चर कर सकते हैं। तो देखा आपने किस तरह से आपको ट्रेड लेने के लिए यहाँ पे चार कंफर्मेशन मैंने आपको बता दिए थे। यहाँ पे मेरे ट्रेड के यहाँ पे ट्रैप ट्रेडिंग होता है, मेरा स्टूडेंट्स को पता है किस तरह से हम लोग ट्रेड करना चाहिए, क्योंकि ट्रैप ट्रेडिंग की जो प्रोबेबिलिटी है वो ब्रेकआउट ट्रेडर से बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है। तो आप लोगों को भी अगर इसके बारे में डिटेल्स चाहिए तो आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। आई होप आज की वीडियो में साइकोलॉजी आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरह से ये सेल ऑफ आ रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अभी ये क्या करेगा, यहाँ पे इस तरह से ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करेगा, सेलर्स को ट्रैप करेगा, कहीं पे यहाँ पे जाके क्लोज हो जाएगा और इसके बाद फिर कल ये सीधे निकलेगा। किसी को भी यहाँ पे बायर्स अगर इसको ऊपर जाना है तो किसी को भी चांस नहीं देगा। आज ये क्या करेगा, सिंपली यहाँ पे सेलर्स को निकालेगा, आ, मतलब बायर्स को निकालेगा, वीक हैंड्स को निकालेगा, ऐसा बोल सकते हो, रिटेल बायर्स को। यहाँ पे क्या कर रहा है, कंटिन्यू हॉल्ट कर रहा है। अब यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हो रहा है, ये देखिए इस तरह की अगर आप देखोगे यहाँ पे तो एक ट्रेंड लाइन बनेगी इस तरह की, इसको ब्रेक करेगा, सेलर्स को एक्टिव करेगा, वीक हैंड्स को निकालेगा। वीक हैंड्स मतलब कौन, जिसने यहाँ पे बाय किया है, यहाँ पे बाय किया है, अज्यूम करते हुए कि ये ब्रेकआउट आ जाएगा। वीक हैंड्स को निकाल के कहीं पे यहाँ पे आके अगर क्लोजिंग दे देता है कल, बहुत अच्छा फिर बाइंग के साइड मोमेंटम आ सकता है अगर ये यहीं पे क्लोज हो रहा है। अगर गैप डाउन खुलता है तो हम लोग छोड़ देंगे, ठीक है। जो हमारा एनालिसिस है, जो प्रोजेक्शन है, वो अगर नहीं काम करता है तो छोड़ देंगे, फिर नीचे के साइड हम लोग देखेंगे। लेकिन अगर हाइयर लेवल पे ये अगर सेलर्स को बार बार ट्रैप कर रहा है तो पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि ऊपर के साइड इसका मोमेंटम आएगा। That's it for today's video guys. आप अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, समझ में आई है, तो आप लोग इसको लाइक करके कमेंट कर सकते हो। जो भी आपके व्यूज़ है, जो भी आपके क्वेश्चन है, सब कुछ आप लोग कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM लिंक है, आप लोग वो भी ज्वाइन कर सकते हो। और जो वीडियोज़ हैं इस सीरीज़ की, यहाँ पे प्लेलिस्ट में अगर आप जाओगे तो बेस्ट एंट्री एनालिसिस में ट्वेंटी वीडियोज़ है, ट्वेंटी एपिसोड्स हो गए, ये ट्वेंटी फर्स्ट एपिसोड है इस सीरीज़ का। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है आप सभी की तरफ से, तो आप लोग लाइक कर सकते हो, शेयर कीजिए जितने भी आपके ट्रेडर फ्रेंड्स हैं जो इंडिकेटर वगैरह के पीछे पड़े हुए हैं, जो स्ट्रैटेजी के पीछे पड़े हुए हैं, सिर्फ प्राइस एक्शन यहाँ पे किस तरह से काम करता है ये आप उनको शेयर करके बताइए। तो thank you for watching this video guys, see you in the next video, thank you.